जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। अभी पिछले कुछ समय से हम लोगों ने देखा है कि जो साउथ की मूवीज़ हैं वो चाइना साइड और जापान साइड जाके भी काफ़ी अच्छी कमाई कर रही हैं, जिसमें कि बाहुबली तो एक अपवाद बन गई थी। आमिर खान की सीक्रेट सुपरस्टार ने भी चाइना में काफ़ी अच्छी कमाई करी थी। हालांकि उसके ऊपर कई सारे दूसरे तरह के भी आरोप लगे थे, लेकिन फिर भी अभी के लिए मान लेते हैं कि उसने कमाई करी थी। अब ऐसे में एस एस राजमौली की हाल ही में रिलीज़ हुई आर आर आर, जिसको कि अब ऑस्कर के लिए भेजा जा रहा है, इस मूवी की विदेशों में काफ़ी ज़्यादा चर्चा चल रही है। लोग इसमें, इस मूवी में जिस प्रकार से भारतीय कहानी को दिखाया गया उसको काफ़ी ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। और अब इस मूवी की बारी आई है जापान में रिलीज़ होने की। और जापान में इस मूवी के रिलीज़ होने के ठीक पहले वहाँ के जो इन्फ्लुएंसर्स हैं वो इन्हीं के गानों के ऊपर वीडियोस बना बना कर इस मूवी को और भी ज़्यादा वायरल करने में अपनी कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं। इसमें जान लेते हैं क्या कुछ चल रहा है जापान में रिलीज़ हो रही आर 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 के बारे में। एस एस राजमौली की फिल्म आर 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 का देश में काफ़ी डंका बजा, जिसने बॉक्स ऑफिस पर ताबड़तोड़ कमाई करी। साथ ही रामचरण और जूनियर एन टी आर की ज़बरदस्त एक्टिंग ने सभी का दिल जीत लिया। और अब ये मूवी जापान में भी छा गई है। पूरी टीम वहीं पर है और खूब मस्ती कर रही है। उनके कई वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं। वहीं एक वीडियो ने लोगों का खासा ध्यान खींचा है, जिसमें जापान के फेमस यूट्यूबर आरआरआर के हिट गाने नाटू नाटू पर कदम थरकाते हुए नजर आ रहे हैं। साफ देखा जा सकता है कि उन पर भी रामचरण और जूनियर एन टी आर का जादू किस कदर सर चढ़कर बोल रहा है। आरआरआर फिल्म का गाना नाचो नाचो देश में भी काफ़ी हिट रहा था। इसका हुक स्टेप लोगों को काफ़ी पसंद आया था और कई लोगों ने इस धमाकेदार गाने पर डांस करते हुए वीडियो बनाए थे। और अब यूट्यूबर मेयो ने अभी जापान की सड़कों पर अपने पार्टनर संग इसके सिग्नेचर स्टेप्स को रिक्रिएट किया है। उनके डांस स्किल का ये वीडियो हर तरफ इस समय छाया हुआ है। इसके ऊपर ट्वीट करते हुए एक ट्विटर हैंडल से लिखा गया, after the interview with all Ramcharan Tarak S S Rajamouli for RRR release in Japan, we got so excited and made another video on the way back home. सिर्फ राजमौली, रामचरण और जूनियर एन टी आर ही नहीं बल्कि जापान में उनकी पत्नियां भी उनके साथ हैं। उनका एक वीडियो खासा वायरल हो रहा है जिसमें सभी एक दूसरे का हाथ थामे जापान की सड़कों पर चहलकदमी करते दिख रहे हैं। रामचरण ने इस वीडियो को शेयर करते हुए कैप्शन में लिखा है, एक साथ हमेशा। अब इसके जरिए जूनियर एन टी आर जापान में आरआरआर मूवी का जोश शोर से प्रमोशन भी कर रहे हैं। इस दौरान फैंस के बीच उनकी दीवानगी भी देखने को मिल रही है, जब एक जापानी फैन जूनियर एन टी आर को देख इमोशनल हो गई। वहीं पर इससे पहले एक होटल स्टाफ ने जूनियर एन टी आर को सरप्राइज दिया। स्टाफ ने एक्टर को एक लेटर लिखा था जो हिंदी में लिखा था। इसे देख साउथ एक्टर का दिल भरा है। वो महिला नेपाल की रहने वाली थी जिसने जूनियर एन टी आर के लिए हिंदी में लेटर लिखा था। आरआरआर जापान में इक्कीस अक्टूबर को रिलीज हो रही है। फिल्म में दो क्रांतिकारियों अल्लूरी सीताराम अर्जुन और कोमराम भीम की कहानी दिखाई गई है, जो कि उन्नीस सौ बीस के इर्द गिर्द बुनी गई है। इस मूवी में आलिया भट्ट और अजय देवगन के भी कैमियो मौजूद हैं, लेकिन वो इतने छोटे हैं कि वो कब आके चले जाएंगे आपको पता भी नहीं चलेगा। लेकिन ऐसे में जापान में इस मूवी का रिलीज होना अपने आप में एक बहुत बड़ी उपलब्धि है कि भारतीय संस्कृति और सभ्यता जो है अब उसको बाहर भी प्रचलित किया जाएगा। और इस मूवी में जिस तरीके से इन सभी चीज़ों को दिखाया गया है तो ये एक बहुत अच्छी बात है कि आरआरआर वो रिप्रेजेंट करने का काम करने वाली है, कोई बॉलीवुड की मूवी नहीं। आपका इस बारे में क्या कहना है मुझे comment करके ज़रूर बताइएगा। मेरी इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।